हेलो, इस वीडियो में हम FormulaText के बारे में जानेंगे। तो FormulaText कब यूज़ होता है, इसको क्यों यूज़ किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। तो ये हमारे पास जैसे ये डेटा दिया गया है, इसमें ये नेम दिए गए हैं, ये रो नंबर है, ये सब्जेक्ट है। तो ये हम यहाँ पे टोटल करेंगे फार्मूला लगा के। इसके बाद इसकी यहाँ पे परसेंटेज निकालेंगे। तो पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रैंड टोटल, ये जो सब्जेक्ट है इनका ग्रैंड टोटल यहाँ पे निकालेंगे। तो ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक हम रेंज को सिलेक्ट करेंगे, ये सिलेक्ट की, और यहाँ पे ग्रैंड टोटल इन सब्जेक्ट का निकालेंगे। तो यहाँ पे ऑटो सम पे क्लिक करेंगे और सभी का यहाँ पे टोटल आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे इनकी परसेंटेज निकालेंगे। तो परसेंटेज निकालने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे ये ग्रैंड टोटल यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये जी टू यहाँ पे आ जाएगा, ये जी कॉलम है, ये टू रो है, जी टू, और ये सब्जेक्ट हमारे पास वन टू थ्री फोर है। तो यहाँ पे डिवाइड करेंगे फोर से, ये फोर लिखा। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये परसेंटेज यहाँ पे आ जाएगी। यहाँ पे क्लिक किया और इसको यहाँ पे ड्रैग किया नीचे, ये देखो ड्रैग किया तो सभी की परसेंटेज यहाँ पे आ जाएगी। अब अगर कोई यहाँ पे ग्रैंड टोटल में एडिटिंग करता है या परसेंटेज में एडिटिंग करता है तो हम FormulaText के ज़रिए उसको देख सकते हैं कि कहाँ पे एडिटिंग हुई है। तो इसको यहाँ पे करके देखते हैं। जैसे ये टोटल यहाँ पे दिया गया है, इसके बाद ये जो सेकंड नंबर वाला टोटल है यहाँ पे हम एडिटिंग करते हैं। ये जैसे इसको चेंज किया थ्री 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 ये हमने लिखा, इसको चेंज कर दिया। इसके बाद ये जो टोटल है यहाँ पे चेंज करते हैं, ये फोर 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 कर दिया हमने। यहाँ पे ग्रैंड टोटल में दो हमने यहाँ पे चेंजिंग की, एक ये एक ये। इसके बाद यहाँ पे ये परसेंटेज है, यहाँ भी हम चेंजिंग करते हैं। जैसे यहाँ पे ये थर्ड नंबर पे हम यहाँ पे फिफ्टी फाइव करते हैं और ये जो लास्ट है यहाँ पे हम करते हैं ये सिक्सटी सिक्स, ये परसेंटेज हमने ये चेंज कर दी। इसके बाद अगर हम ये चेक करना चाहते हैं कि हमारे ग्रैंड टोटल में कोई चेंजिंग तो नहीं हुई है या परसेंटेज में कोई चेंजिंग तो नहीं हुई है, तो इसको चेक करने के लिए हम यहाँ पे FormulaText का यूज़ करेंगे। तो ये देखो FormulaText यहाँ पे फंक्शन यूज़ करेंगे। यहाँ पे लिखा इक्वल टू, ये इक्वल टू लिखा, इसके बाद FormulaText, ये देखो FormulaText यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे दिए गया है रेफरेंस, तो रेफरेंस पे हम इसको देंगे ग्रैंड टोटल का ये जो फर्स्ट है इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा जी टू, जी टू ये है, जी कॉलम है, टू यहाँ पे रो है ये, तो ये जी टू आ गया। इसके बाद यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे। ब्रैकेट बंद करने के बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये फार्मूला यहाँ पे आ जाएगा।
अब हम ये चेक करना चाहते हैं कि कहाँ पे हमने यहाँ पे एडिटिंग की हुई है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको यहाँ से ड्रैग करेंगे। ये देखो ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद यहाँ पे एक तो हमने चेंजिंग यहाँ पे की हुई है, ये देखो ये चेंजिंग है, ये नॉट अवेलेबल, एक तो यहाँ पे चेंजिंग है। इसके बाद ये देखो ये फोर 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 ये हमने यहाँ पे चेंजिंग की थी, तो यहाँ भी आ गया एन ए नॉट अवेलेबल, यहाँ भी आ गया। तो ये दो जगह हमने यहाँ पे चेंजिंग की थी। तो FormulaText के ज़रिए हमने ये जान लिया कि कहाँ पे एडिटिंग हुई है, तो एक यहाँ पे हुई है, एक यहाँ पे हुई है। इसके बाद हम ये चेक करेंगे कि परसेंटेज में कहाँ कहाँ पे एडिटिंग हुई है। तो यहाँ पे हम FormulaText यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा इक्वल टू, लिखने के बाद FormulaText, ये FormulaText नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ये देखो रेफरेंस, तो रेफरेंस हम देंगे ये 71, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे 71 पे ये फार्मूला लगा था, ये फार्मूला यहाँ पे आ गया। आने के बाद जब हम यहाँ पे इसको ड्रैग करेंगे, ये देखो नीचे ड्रैग किया, कहाँ कहाँ पे यहाँ पे एडिटिंग हुई है वो यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो नॉट अवेलेबल, एक तो यहाँ पे एडिटिंग हुई है, ये देखो 55 हमने लिखा था। इसके बाद ये नीचे आया हुआ है एन ए, तो यहाँ भी हमने एडिटिंग की थी, ये देखो 66, तो यहाँ भी हमें पता चल रहा है कि यहाँ पे एडिटिंग हुई है, तो यहाँ पे आ गया एन ए। तो इस तरह से जहाँ पे हमने फार्मूले लगाए हुए हैं, अगर हम ये चेक करना चाहते हैं कि कहाँ कहाँ पे एडिटिंग हुई है, तो FormulaText के ज़रिए ये हम देख सकते हैं। इसके बाद ये जो यहाँ पे एरर आई हुई है, जैसे ये एक एरर ये है एन ए, एक एरर ये है, एक एरर ये है, इसके बाद एरर ये है। इन सभी को अगर हम हटाना चाहते हैं और अपने फार्मूला को सही करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, दोबारा से यहाँ पे फार्मूला नहीं लगाएंगे, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। ये देखो ड्रैग किया, तो ड्रैग करने के बाद ये देखो यहाँ से जितनी एरर आ रही थी वो सभी एरर यहाँ से हट जाएंगी और ये हमारा जो फार्मूला है वो यहाँ पे सही आ जाएगा। इसी तरह आगे परसेंटेज यहाँ पे एरर है, जैसे ये एक एरर है, यहाँ पे एडिटिंग हुई है, एक ये एरर है, यहाँ भी एडिटिंग हुई है। इसको अगर हम ये फार्मूले को सही करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे 71 यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे ड्रैग करेंगे। ये देखो ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद ये फार्मूला भी यहाँ पे सही हो गया है। तो इस तरह से FormulaText के ज़रिए हम ये चेक कर सकते हैं कि कहाँ कहाँ पे एडिटिंग हुई है और फिर हम दोबारा जाके उसको सही कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने FormulaText के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।